भाई नहीं कहते, सगी माँ को धर्म माँ नहीं कहते, सगे पापा को धर्म पापा नहीं कहते, सगे चाचा को धर्म चाचा नहीं कहते, पर बोलो बोलो सगी सगी धर्म पत्नी को धर्म पत्नी कहते हैं, क्योंकि वो आदमी को धर्म के रास्ते लेकर जाती है। किसी के कर्म फूट जाए, कोई पाप की पत्नी आ जाए तो फूटे कर्म उसके, बाकी पत्नी तो धर्म पत्नी होती है। समझ गए ना? पत्नी तो क्या होती है? अच्छा हुआ दो मिनट लाइट बंद हो गई, मुझे सबके चेहरे नजर आ गए, नहीं तो इतनी तेज लाइट है मुझे कुछ दिखता ही नहीं है कौन कहां बैठा है। तो धर्म पत्नी पास में लेटी हुई थी और बातों ही बातों में उसने बताया, अरे आज मैं वहां गया, वहां गया, इतने साफे इकट्ठे करके लाया हूं, इतनी मालाएं इकट्ठी करके लाया हूं, पांच दस सौल भी लाए, आज मैंने खूब सारी बेड़े करके लाया हूं। अरे वो महाराज है ना, शहर में आए हुए हैं, गया मैं उनके पास, समझते ही नहीं आदमी आदमी फर्क, बैठा दिया मुझे। मैं तो फिर उनको सुना कर आ गया, उनको महाराज को मैंने कह दिया, महाराज आप में अक्कल नाम की चीज नहीं, आदमी आदमी में फर्क नहीं समझते, पर एक बात बताऊं कि क्या महाराज पहचान गए, कहने लगे तुम तो हमारे हीरे हो, नगर के हीरे हो, कितनी तारीफ की होगी, महाराज मुझे पहचान गए, मैं कितना बढ़िया आदमी हूं। पत्नी ने अपने पति के बालों को सहलाते हुए कहा, एक बात कहूं कि कहो, संत ने वो नहीं कहा जो तुम हो, और तुमने वो नहीं कहा जो संत है। सच्चाई वो है, तुमने वो कहा जो तुम खुद हो, और संत ने वो कहा जो वो खुद है। क्योंकि इंसान अपनी जबान से वही बोलता है जो उसके भीतर का व्यक्तित्व होता है। इसलिए जब भी बोलो ना, ये इस बात का जरूर ध्यान रखना, आपकी जबान ही आपकी जिंदगी की सबसे बड़ी ताकत बनती है, सबसे बड़ी शक्ति बनती है। इसलिए अपनी जब भी दूसरी फैक्ट्री, माला माल जिंदगी बनाने के लिए दूसरी फैक्ट्री आपके जीवन में खोल रहा हूं, और वो है जब भी बोलो तोल कर बोलो, जब भी बोलो विवेक से बोलो, जब भी बोलो शांति से बोलो, जब भी बोलो आनंद से बोलो। दिल को बड़ा रखो, दिमाग को ठंडा रखो, वाणी को मीठा रखो। अगर फिर से आपसे कोई नाराज हो जाए तो आप मुझसे आके बात करना। दिल को बड़ा रखो, दिमाग को ठंडा रखो, जबान को मीठा रखो। अगर फिर भी कोई आपसे जिंदगी में नाराज हो जाए तो मुझसे आके जरूर बताना, साहब ये सद्गुण मुझ में थे तब भी मुझसे कोई नाराज हो गया। मीठी वाणी बोलिए, मन का आपा खोल, और को शीतल करे आप हो शीतल होए। सुना है ना, ऐसी वाणी बोलिए मन का आपा खोल। मेरे पास एक व्यक्ति आया, आके कहने लगा ऐसी वाणी बोलिए कि सबसे झगड़ा होए। क्या कहा? ऐसी वाणी बोलिए कि सबसे झगड़ा होए। मैंने उसके सिर पे हाथ फेरते हुए कहा, पर ऐसी वाणी बोलिए कि सबसे झगड़ा होए, पर उससे बिल्कुल मत झगड़िए जो आपसे तगड़ा होए। ठीक है ना? तो सोच समझ के बोलना, कहां अपनी जबान खोल रहे हो, समझ गए ना? तकड़े के सामने झगड़ा शुरू कर दिया तो पछता के घर पे आओगे। हमेशा जबान से शिष्ट बोलो, मिष्ट बोलो, इष्ट बोलो, ताकि विशिष्ट हो जाओ। क्योंकि हम जो भी बोलते हैं दूसरों के दिलों में हम छाप छोड़कर जाते हैं। हाथ जोड़ो, नौ वर्ष पर दूसरी फैक्ट्री खोल रहे हैं, आज से मैं सबके साथ मिठास से बोलूंगी। क्या बोलो? सबके साथ सबके साथ, सबके साथ, विशेषकर पति हाथ जोड़ ले, मैं अपनी पत्नी से हमेशा मिठास से बोलूंगा, और पत्नी हाथ जोड़ ले, मैं अपने पति से हमेशा मिठास से बोलूंगी। कभी भी किसी का पानी मत उतारिए, ध्यान रखिए, जिंदगी में कभी भी किसी का पानी मत उतारिए, क्योंकि आप अगर उसका पानी उतारेंगे तो सामने वाला कोई आपकी आरती उतारने वाला नहीं है। पके हुए फल की दो पहचान, नरम होता है और मधुर होता है। बड़े आदमी की दो पहचान, शांत होता है और सुंदरता शीतलता से बोलता है। ये बड़े आदमी की पहचान होती है। जब भी बोलो, जिससे भी बोलो, जहां भी बोलो, प्रेम से मिठास से बोलो। आज से नियम बना लो, हम कभी किसी का पानी नहीं उतारेंगे। हाथ जोड़ो, मैं कभी किसी की मजाक नहीं उड़ाऊंगा, मैं कभी किसी का पानी नहीं उतारूंगा। क्यों? क्योंकि मैं किसी की आरती उतारता हूं तो लोग मेरी आरती उतारते हैं, और मैं किसी का पानी उतारूंगा तो लोग मेरा। चलो एक बार मुट्ठी खोलो, यूं लो हाथ, हाँ यूं लो। चलो मैं एक काम करता हूं, यहां पर इतने सारे लोग बैठे हैं, ये सभागार शायद पहली बार इतना लबालब भरा होगा जिंदगी में ना। चलो इसको लो हाथ में, और मैं आपके सबकी हथेली में सौ सौ ग्राम गुलाब जल डालता हूं, ठीक है? भरो, भर गया, आ गया। चलो जोर से उछालो, या देखो आपके ऊपर अब क्या आके गिरा होगा, लगभग एहसास करो क्या गिरा होगा, क्या गिरा होगा। गुलाब जल की फुहारी आई। दोबारा एक काम करो, दोबारा लो मुट्ठी। अब मैं आपकी मुट्ठी में सौ सौ ग्राम धूल डाल रहा हूं, मिट्टी, और उसको भी क्या करना है, गुलाब जल की तरह लो लो लो, उछालो। क्या गुलाब जल आके बरसा है, वाह वाह। आया गुलाब जल, आया आया आया। तो अब बताओ क्या आया? जिंदगी का नियम है, अगर आप दूसरों पर गुलाब जल छिड़कते हैं तो लोग आप पर गुलाब जल छिड़केंगे, अगर आप दूसरों की धूल उड़ाते हैं लोग आपकी भी धूल उड़ाएंगे। ये दुनिया का नियम है, जो आप करोगे वापस वही आप पर बरसता है। इसलिए जीवन में जब भी बोलो मिठास से बोलो। कभी कुएं में जाकर, कुएं में जाकर एक बार, कभी कुआं में देखा है आपने? कुएं में जाकर बोलना गधे, तो कुआं वापस क्या बोलेगा? आओ गणेश। क्या बोलेगा? कुएं में जाकर बोलोगे ए गधे, अब बोलो कुएं में से क्या आवाज आएगी? एक बार आएगी कि तीन बार? आप जाके बोलेंगे ओ गणेश, कुआं बोलेगा पधारो गणेश। दुनिया का नियम है, जो हम बोलते हैं, जो हम देते हैं, जो हम बांटते हैं, जो हम कहते हैं और करते हैं, जिंदगी में हम पर वापस वही लौट लौट कर आया करता है। इसलिए आज से नियम ले लो, मैं जब भी जबान का इस्तेमाल करूंगा शालीनता से, प्रेम से, मिठास से, शांति से, अपने हर शब्द को ऐसा बोलूंगा जिससे दूसरों के दिलों में मेरे लिए सम्मानपूर्ण जगह बने।
अगर आप जिंदगी में अंतिम और तीसरी फैक्ट्री खोलना चाहते हैं, पहली फैक्ट्री कौन सी खोल ली है? पक्की बात, पक्की बात, वादा करो, चलो हाथ आगे करो और मुझे वादा दो कि गुरुदेव आज हमने वास्तव में ये फैक्ट्री खोल ली है, हम आज के बाद गुस्सा नहीं करेंगे, नहीं करेंगे, नहीं करेंगे। Promise, promise. दूसरी, दोबारा एक बार हाथ खोलो और कहो गुरुदेव हम दूसरा नियम लेते हैं, हम कभी कड़वी जबान नहीं बोलेंगे, हम कभी टेढ़े शब्द नहीं बोलेंगे। और एक कड़वी जबान दूसरों के दिलों में कितनी आग लगाती है, कितना दुखी करती है। इसलिए हम जब अतिचार बोलते हैं ना प्रतिक्रमण में, तो अतिचार में बोला करते हैं मन वचन काया करता समीक्षाम दुक्कड़म। मन से भी काया से भी, और बीच में क्या है, वचन से भी अगर मैंने किसी का दिल दुखाया हो तो मैं उसके लिए क्या करता हूं, मिच्छामि दुक्कड़म। आप कहते हैं वो बुरा, वो बुरा, अरे तू कौन सा दूध का धुला हुआ है, दुनिया में दूध का धुला कोई नहीं होता है, समझ गए ना। जब भी आप कहते हैं वो आदमी गलत है, उधर एक अंगुली जाती है पर तीन अंगुली आपकी तरफ जाती है। और जिंदगी में याद रखना, किसी लकीर को छोटा करने के लिए उसको मिटाना जरूरी नहीं है। किसी लकीर को छोटा करने के लिए उसे मिटाना जरूरी नहीं है। बुद्धिमान लोग लकीरों को मिटाया नहीं करते, नई लकीर बनाकर अपने जिंदगी को आगे बढ़ाया करते हैं। तो कभी भी हाथ जोड़कर नियम ले लो, मैं कभी कभी किसी के मजाक, वो मैंने पिछली बार जब रविंद्र नाट्य गृह में प्रवचन था ना, मैंने दो लाइन की घटना सुनाई थी और आज दोबारा सुना दूं ताकि नौ वर्ष पर हंसी की फुहार लेके सीख मिल जाएगी। और जब एक पत्नी ने अपने पति से पूछा, एक बात बताओ, तुम मरने के बाद किधर जाओगे? किसको पूछा? पति को। तो उसने जड़ से कहा मैं तो स्वर्ग में जाऊंगा। अच्छा स्वर्ग में जाओगे तुम्हें वहां क्या मिलेगा? मुझे तो वहां पर अप्सरा मिलेगी। अप्सरा क्या मिलेगी? मुंह से बोल दो ना एक बार, मुंह मीठा हो जाएगा बोल बोल के, मिलने वाली तो है नहीं, इस जन्म में ना मिले तो अगले जन्म में क्या धूल मिलेगी, पर फिर भी बोल लो, मुझे वहां क्या मिलेगी? अप्सरा मिलेगी, अप्सरा। पत्नी को थोड़ा सा बुरा लगा, समझ गए ना, वो लगेगा ना बुरा, क्या अरे यार ये अभी तक तो सात सात जन्म की बातें करते थे और अब कहने लगे अप्सरा मिलेगी अप्सरा। तो पत्नी ने कहा भी मैं तुझे तो मरे पसंद नहीं करूं, इस जन्म में मेरे कर्म फूटे तू मिले, अगले जन्म में तो कोई हालत में नहीं। तो पत्नी ने कहा भाई ठीक है तुम्हारी मर्जी, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं, पर एक बात बताओ, तुम तो अगले जन्म में स्वर्ग में जाओगे, तुम्हें वहां अप्सरा भी मिल जाएगी, तो मुझे अगले जन्म में क्या मिलेगा? पति था टेढ़ा बोलने वाला, टेढ़े बोलने वाले के हाल क्या होते हैं अब मैं बताता हूं। पति था टेढ़ा बोलने वाला, उसने कहा तुझे तने तो बोंदरो मिली, बोंदरो कहीं मिली, बंदर मिलेगा अगले जन्म में, बंदर, मंकी। पत्नी ने कहा गजब के आदमी हो तुम, तुम्हें तो इस जन्म में भी अप्सरा मिली और अगले जन्म में भी अप्सरा मिलेगी, मुझे इस जन्म में भी बंदर मिला और <laughs> जो जो लोग अपनी पत्नी के अगले जन्म को बंदर बनाते हैं, पत्नी उनके इसी जन्म को बंदर बना के खड़ा कर देती है। तीसरी फैक्ट्री, थोड़ा और नीचे उतरो, हाथ रखो हृदय पर, बुद्धि लगाओ, यहां पर अब कौन सी फैक्ट्री खोले? लव फैक्ट्री। कौन सी? आइस फैक्ट्री, शुगर फैक्ट्री, कौन सी? Love factory. मैं सबसे प्रेम करूंगा, मेरा सबके प्रति प्रेम भाव है, मेरा किसी से भी वैर विरोध और नफरत नहीं है। ये लव फैक्ट्री होनी इसलिए जरूरी है, किसी एक को मत बोलो आई लव यू, अरे पूरी समष्टि को बोलो आई लव यू, क्योंकि मेरा किसी के प्रति कोई वैर भाव नहीं है, मैं सबसे प्रेम करता हूं, मैं सबके काम आऊंगा। ये धरती अगर स्वर्ग बन सकती है तो एक ही मंत्र है, इस धरती पर रहने वाला हर इंसान और एक दूसरे से प्रेम करना शुरू कर दे, ये धरती स्वर्ग बन जाएगी। सब एक दूसरे से नफरत ना करें, प्रेम करें, मिठास घोलें, एक दूसरे के साथ माधुर्य घोलें, एक दूसरे के काम आने की कोशिश करें, प्यार मोहब्बत कीजिए, एक दूसरे के गले लगिए, एक दूसरे को जादू की झप्पी दीजिए। अरे मैं कहता हूं जो घर में चार लोग हैं ना, ईन मीन गीन तीन चार पांच लोग हैं, कौन से विश्व शांति की बात करते हो, विश्व प्रेम की बात करते हो? घर में जो छह लोग रहते हैं अगर वे ही आपस में प्रेम से रह जाएं तो विश्व प्रेम तो हो ही गया। अगर आप देरानी जेठानी है ना, सुबह सुबह अपने रूम में से बाहर आती हैं, कैसे आती हैं? आ, एक तो बिखरे हुए बाल, हा? सीधी बाहर निकल, इधर देरानी इधर जेठानी, दोनों एक दूसरे को देखती हैं तो क्या हो रहा होगा? नहीं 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 नहीं, रूम से बाहर आओ, यूं किया, पहले चेहरे पर मुस्कान जरूर लेकर आओ, और सामने जेठानी आ रही है, थोड़ा सा क्या बोलो बोलो, थोड़ा सा हाथ आगे बढ़ा दो। नंबर दो, अगर देरानी सामने आ रही है उसे गले लगा लो, जादू की झप्पी दे दो। प्रेम जितना बांटोगे धरती पर, धरती उतनी ही गुलाब का हंसता खिलता मुस्कुराता फूल बन जाएगी। जितना प्रेम धरती पर बांटोगे, प्रेम बांटो मेरे भाई, प्रेम जितना प्रेम दुनिया में बांटोगे, मुंह फुलाकर जीने में कोई फायदा नहीं है, और चार मीठे शब्द बोलने से कोई आपकी जायदाद कम होने वाली नहीं है। किसी को अगर मान सम्मान दे देंगे तो कोई आपकी दौलत लगने वाली नहीं है, और किसी के अगर काम आ जाएंगे तो आपकी इज्जत खत्म होने वाली नहीं है। क्या फर्क पड़ जाएगा अगर ईश्वर ने आपको जो दिया है उसका एक अंश किसी के भलाई में काम आ जाएगा तो क्या फर्क पड़ जाएगा? चिड़ी चौंच बढ़ ले गई नदी न घटियो नीर। अरे किसी का सहयोग कर देगा तो तुम्हारे जीवन में घाटा नहीं होगा, पर उसका भला हो जाएगा। अच्छा चलो चलो चलो, प्रेम को आगे बढ़ाने के लिए काम करते हैं। मेरी अच्छी बहनों, एक काम किया करो, जब अभी सुबह आटा भिगो ना तो एक काम किया करो, दो मुट्ठी आटा, ठीक है ना? कितना आटा? मुट्ठी भरो हाथ में, बहनों खोलो मुट्ठी अपनी, दो मुट्ठी आटा। क्या किया करो? एक्स्ट्रा। जैसे समझते हैं आप कि रोज आप अपने घर में चार लोग हैं तो कितना आटा भिगोना पड़ता है? प्रवीणा भाई साहब, आप घर में अगर चार पांच लोग हैं तो कितना मुट्ठी आटा भिगोते हैं? हैं? कितना मुट्ठी?
छह मुट्ठी, छह मुट्ठी में सब निपट जाते हैं। चलो कल से मैं अभी रोज आपके घर गोचरी आऊंगा, मेरे लिए दो मुट्ठी और, ठीक है ना। और वो दो मुट्ठी आटा जो भिगोते हैं, नेकी कर कुएं में डाल, जरूर भिगोया करो। अरे मैं तो कहता हूं चार भिगो दो, आटा आपके पीहर का तो नहीं है ना, लगाओ ना चूना इनके, क्या फर्क पड़ता है। हाँ, पीहर का आटा हो तो एक चिपटी भी ना डाले, मेरे पीहर का आटा कुत्तों के लिए तो नहीं है। अरे भाई ससुराल का आटा है, <laughs> काहे का आटा। मोबाइल में डाटा और घर में भिगो जम के आटा। और दो रोटी जरूर बनाओ, सच कहता हूं, आप दो मुट्ठी आटा निकालेंगे आपके घर में कोई फर्क नहीं पड़ेगा, पर जिस भूखे आदमी के पेट में रोटी जाएगी उसके पेट में जरूर फर्क पड़ेगा। ये जो आज से अपन ने प्रभु प्रसादम यहां पर शुरू किया है ना, आजीवन के लिए प्रभु प्रसादम शुरू किया है ना, इसके पीछे मूल उद्देश्य यही है कि हर आदमी को कम से कम सप्ताह में एक दिन पौष्टिक भोजन मिल सके, सात्विक भोजन मिल सके, अच्छा भोजन मिल सके, बढ़िया क्वालिटी का भोजन मिल सके। इस पवित्र भावना के साथ अपन शुरू कर रहे हैं ताकि आदमी अपनी जिंदगी में क्या उनसे फैक्ट्री खोल सके। लव फैक्ट्री, आज से नियम बना लो, मैं हमेशा क्या करूंगा, रही मन धागा प्रेम का मत तोड़ो, क्योंकि तोड़े से फिर ना जुड़े, जुड़े तो गांठ पड़ जाए। नंबर एक, प्रेम को निभाने के लिए रिश्तों को हमेशा निभाइए, रिश्तों को रिश्ते मत दीजिए, छोटी छोटी बातों को लेकर दरार मत डालिए। दूसरी बात अगर आप कर सकते हैं तो जरूर कीजिए, और वह है वक्त बेवक्त में जरूर काम आइए। अगर आज किसी का समय बिगड़ गया है, आप अमीर है, वो आपके चाचे का बेटा है ना, मुंह मोड़कर खड़े मत रहिए, वो, वो, वो जाने उसकी माया, मैं क्यों, नहीं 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 मेरे भाई याद रखना, मंदिर बनाना हिंदू और जैनों का धर्म है, मस्जिद बनाना मुसलमानों का धर्म है, चर्च बनाना ईसाइयों का धर्म है, और गुरुद्वारे बनाना सिखों का धर्म है, पर भाई होकर भाई के काम आना ये दुनिया के हर धर्म का धर्म है। आप इससे अगर मुंह मोड़ लेते हैं तो आप मानवता से मुंह मोड़ रहे हैं। इसलिए अपने जीवन में तीसरी फैक्ट्री, लव फैक्ट्री जरूर खोलो। मैं अपने द्वारा सबके भलाई के, नेकी के काम करूंगा। हाँ, आज की मैं अंतिम बात अब जो कह रहा हूं लव फैक्ट्री के लिए, वो है दीन दुखी की मदद के लिए ईश्वर ने जो आपको दिया है उसका एक अंश आज एक काम करना, घर जाकर संकल्प ले लेना। जिसका हाथ में ज़्यादा छूट नहीं है वो दस रुपया रोज निकाल लो, जिसके हाथ में थोड़ी छूट है वो बीस रुपया निकाल लो, जिसके हाथ में ज़्यादा छूट है वो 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 पचास रुपया निकाल लो, और जो अमीर है वो सौ रुपया निकाल लो। रोज इतने रुपये निकाल कर भगवान के सामने गुल्लक में या कोई आड़े में या कोई डिब्बे में या कोई टिफिन में डाल दो। और जब महीना पूरा हो जाए, अगर आपने सौ रुपया रोज के डाले हैं तो तीन हजार हो गए। सच कहता हूं, अगर आपने रोज की शुरुआत यूं की है, आपके पास तो यूं करने के लिए एक हाथ है, पर भगवान के पास यूं करने के लिए हजार हाथ है।
ठीक है ना? उसके पास आपको देने के लिए हजार हाथ है। और ये काम, ये साल आप नेकी के लिए गुजार कर देखिए, और वो ये काम कीजिए कि मैं, मैं, मैं पचास रुपया सौ रुपया रोज निकालूंगा और कोई ना कोई एक भलाई के काम में हर महीने अपनी ओर से खर्च करने की कोशिश करूंगा। अपनी बात खत्म करने से पहले एक प्यारी सी कहानी कहकर आप लोगों को खड़ा करता हूं, ध्यान में ले लीजिएगा। यहां से खड़े होने के बाद ये लोग आपको बता देंगे, भोजन सभी लोग करके जाना, इसके बगैर कोई भी यहाँ से मत जाइएगा। आ, हमारा यहाँ से जोधपुर के लिए प्रस्थान होगा। जोधपुर में संबोधि धाम है, आदरणीय चंद्र प्रभु जी महाराज भी वहीं विराजमान हैं। जब भी आपके राजस्थान में पधारना हो, स्वर्ग सरीखी उस साधना स्थली में जरूर पधारिएगा। और आज आप कैसे, मैं आपको बताऊं, जीवन में ऐसा कभी नहीं आया होगा, पर अभी पाँच सात दिन से ऐसा भाव बना है कि हम एक नए नगर का चयन करते हैं, जो नगर चार्ज है, जो नगर धर्म संस्कृति की पहचान है, जो अध्यात्म ध्यान साधना क्षेत्र सेवा की पहचान है। और हम इंदौर शहर में साधना का एक अनुपम क्षेत्र, शिक्षा और साधना से जुड़ा हुआ संबोधि धाम को फिर से इंदौर में भी साकार करने की हम लोग मानसिकता बना रहे हैं। बहुत जल्दी आप लोग अपने शहर में साधना का एक दिव्य वातावरण देखेंगे, जहां पर जाने मात्र से मनुष्य को मन की शांति और आध्यात्मिक चेतना प्राप्त हो सके। मैं खुला आह्वान कर रहा हूं, आप में से किसी भी व्यक्ति के पास अगर राजवाड़ा क्षेत्र के 10 किलोमीटर एरिया, 15 किलोमीटर एरिया अधिकतम में अगर कोई बड़ा भूखंड हो, आप हमें जानकारी दें या ये प्रवचन प्रबंध समिति के लोगों को जानकारी दें। अगर आप उपहार में देंगे, आपके द्वारा पूरे इंदौर के लिए ये महान अवदान हो जाएगा। और आप ये नहीं देना चाहें, आप जितने कम रेट में भी देंगे, संस्था आपको उसे स्वीकार करेगी और आपको पूरा इंदौर शहर याद करेगा। पर हम मन बनाकर जा रहे हैं कि अब बहुत जल्दी इस शहर को साधना और शिक्षा से जुड़ा हुआ एक बहुत बड़ा संकाय संबोधि साधना संघ के रूप में, संबोधि धाम के रूप में इस शहर को दे रहे हैं। और मैं निवेदन कर रहा हूं, किसी भी महानुभाव के पास राजवाड़ा के 10-12 किलोमीटर क्षेत्र में, यानी इंदौर के चारों तरफ कहीं भी मुख्य मार्ग से जुड़ी हुई कोई बड़ा भूखंड हो, वे या तो हमें बताएं या जो ये प्रबंध समिति के लोग उनको आप जानकारी दें, ताकि आपके भूखंड का आने वाले कल के लिए इतिहास बन सके, ऐसा प्यारा उपयोग हो सके। एक बड़ी प्यारी सी कहानी कहकर आप लोगों को विदा करता हूं। कहते हैं, एक घर में एक संत का आना हुआ। अगर ज्यादा न थके हो तो कमर सीधी कर लो, कमर सीधी करोगे तो सीधी उतर जाएगी, नहीं तो बीच में मोड़ होता है तो अटक जाएगी। वो पीछे पता है, स्वामी विवेकानंद एक बात कहा करते थे कि दुनिया में तेजस्वी, ऊर्जावान और युवक कौन है? तो कहा वो 90 साल का बूढ़ा भी युवक है जिसका मेरुदंड सीधा है। क्या है? जिसकी रीढ़ की हड्डी सीधी है वो 90 साल का युवक भी ऊर्जावान होता है, 90 साल का वृद्ध भी।
तो एक युवा संत का किसी घर में सुबह सुबह साढ़े आठ बजे आहार के लिए आगमन हुआ। संत जैसे ही भीतर पहुंचे तो घर में जो बहू थी उस बहू ने संत महाराज से कहा, पधारो महाराज, आपका स्वागत है, भरे दोपहर में निकल कर आए। क्या कहा? भरी दोपहर में निकल कर आए। संयोग की बात के अंदर उसका ससुर भी रूम में बैठा हिसाब किताब लिख रहा था और उसने घड़ी देखी सुबह के सवा आठ बजे हैं और बहू रानी ऐसी पागल क्या कह रही है महाराज, भरे दोपहर में निकल कर आ गए। संत ने कहा, बहन समय का पता नहीं लगता, इसलिए मैं तो निकल पड़ा। पधारो महाराज पधारो, आहार लो। महिला ने, गृहिणी ने बहुत सम्मानपूर्वक मुनि को आहार दिया और आहार लेने के बाद मुनि ने पूछा, बहन तुम्हारे सास की उम्र कितनी है? कहा, गुरुदेव मेरी सासू मां लगभग छह साल की है, सात साल की है। अच्छा, तुम्हारे पति? <laughs> वो तो अभी तक केवल तीन चार साल के हैं। और आपका ससुर? <laughs> गुरुदेव क्षमा करें, वो अभी तक सासू मां। आप सोच सकते हैं इन सब बातों को सुनकर ससुर के भेजे में क्या हुआ होगा। वो जो अंदर बैठा है और वो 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 जो बातें सुन रहा है बहू और संत की, उसे पहला गुस्सा तो इस बात का आ रहा है, ये महाराज को हमारे घर में पंचायती करने का मतलब क्या है ना, हमारे घर में क्यों पंचायती कर रहे हैं, और ऊपर से बहू अंट संट बंट जवाब दे रही है। हम्म, क्या करें क्या करें क्या करें, महाराज तो चले गए। वो बाहर आया और आते बहू पर बरस पड़ा, ये तो क्या पागल जैसी बातें करती है। कहती है महाराज भरे दोपहर में आ गए और तेरी सासू मां छह साल की और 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 तेरे तेरे क्या है ससुर जी, आ, मां के पेट में, सास के पेट में और तेरा पति तीन चार साल का। अरे पापा जी महाराज के पास चलो, वही बताएंगे, मैं क्या बताऊं। स्कूटी पर बैठे, पीछे बहू को बैठाया और यूं करते महाराज के पास आए। बहू मन में खुश हो रही थी, आज जीवन में पहली बार मेरे ससुर जी संत के पास चल रहे हैं, कभी नहीं गए। वहां जाते ही बात उठाई तो उसने कहा, संत ने कहा महाराज, श्रावक ने कहा महाराज ये बताओ तो सही, आपने ऐसी ऐसी बातें क्यों कही कि भाई तुम्हारी बहू ने क्यों कहा, ये तो वो बताएगी, पर इसलिए कहा होगा मैं भरी जवानी में संत बन गया, तो इसने कहा महाराज भरी दोपहर में कैसे निकल गए, तो मैंने कहा समय का पता नहीं लगता इसलिए मैं तो निकल पड़ा। तो ये कैसे कहा कि छह साल के सास, तो कहा भाई ये तो तुम्हारी बहू जवाब देगी, मैं कैसे बताऊं।
तो बहू से पूछा, बता कि एक बात बताओ पापा जी, मेरी शादी के पहले मैं घर में आई, शादी के बाद मैं घर में आई तो मम्मी जी कभी मंदिर जाती थी? हाँ। पुण्य करती थी? हाँ। सामयिक ना बाबा ना, पूजा पाठ आराधना नहीं नहीं, दिन भर गुस्सा, हाँ बहुत करती थी वो। पर ये तो सन 2014 में जब Lalit Prabh जी चंद्र प्रभ जी महाराज दसरा मैदान में आए थे और मैं मम्मी जी को वहां पर लेकर जाती थी, तब मम्मी जी का नेचर सुधरा, फिर वो धर्म कर्म आराधना पूजा पाठ करने लगी। हाँ बेटा बात तो सही है। तो मैंने यही तो कहा ना, 7 साल पहले उन्होंने अच्छे काम करने शुरू किए तो वो 7 साल की हो गए। तो ये कैसे कहा कि तुम्हारा पति 3-4 साल का है? ओफो, अच्छा बताओ उससे पहले वो कोई ना बेटा वो तो एक नंबर का बिगड़ा हुआ था, ये तो Lalit Prabh जी चंद्र प्रभ जी महाराज वापस जब आए पूना जाते हुए, फिर हमारे यहां आए और फिर तेरा पति गया तो फिर वो सुधर गया। तो तूने ये कैसे कहा कि तेरा ससुर सास के पेट में? पापा जी आपने जिंदगी में एक पैसे का दान दिया? हाँ। मंदिर जाते हो? हाँ। आप कभी संवत्सरी को भी भगवान की पूजा करते हो? हाँ। दान पुण्य? हाँ। बताओ फिर आप पैदा कहां से हुए हो? आपका जन्म हुआ ही नहीं, मां के पेट में ही हो, आप कहां निकले बाहर? अरे बेटा तूने मेरा भेजा खोल दिया, मैं भी अब अच्छे काम करूंगा। और घर आए, सुनना अब कहानी को ध्यान से, और आते ही अपने मुनीम जी को आवाज दी, मुनीम जी इधर आओ, बोलो मुझसे, आजू बाजू गांव में जाओ, मुझे गरीबों को दान देना है, तो सस्ते वाले जो गेहूं मिलते हैं ना वो खरीद कर ले आओ। अब मुनीम जी भी उसी सेठ के थे, वो जो राशन की दुकान में भी राशन वाले नहीं, उनके यहां जो साल भर पुराने गेहूं पड़े थे, जीव पैदा हो गए थे, और वो केवल 1 रुपया किलो 1.5 रुपया किलो में मिल रहे थे, वो वाले गेहूं का पूरा एक ट्रक ट्रैक्टर भरकर ले आए। ट्रैक्टर आया और पूरी गली में बदबू आने लग गई। बहुत ही सोचा हुआ क्या है, पता लगा सेठ साहब ने सबको बांटने के लिए गेहूं मंगाए हैं, कल सबको 20-20 किलो गेहूं का दान करेंगे सेठ साहब। बहू को लगा पापा जी सुधरे हैं पर अभी तक पूरे नहीं सुधरे। उसने अपने स्टाफ से कहा नीचे जाओ, 4 किलो गेहूं लेकर आओ। ट्रैक्टर में से 4 किलो गेहूं आए, उन्हें पिसाया गया और बहू ने उन्हीं की रोटियां बनाई। सेठ जी खाना खाने बैठे, फिर मुंह में को जैसे ही कौड़ ले, बिंदनी ये ये क्या खाना बनाया है, खाते उपके नहीं पापा वैसे ही रोज वाला, नहीं नहीं जैसे ही मुंह में रोटी का कौर डालूं, ये ये आटा कहां से है? नहीं पापा बढ़िया वाला, कि कहां से आया? अरे वो आपने नीचे गेहूं मंगाए, अपने घर में आटा खत्म हो गया तो आपने बांटने लिए जो गेहूं मंगाए मैंने उसी में से। अरे डावड़ी तू मुझे जान से मारेगी, वो वाले गेहूं तू मुझे खिला रही है, वो तो दान देने के लिए मंगाए हैं मैंने। कहा पापा जी मैंने सोचा आप में आदत डाल दूं। का मतलब कि मैंने इस बुजुर्गों से सुना है, इस जन्म में जैसा देते हो अगले जन्म में वैसा ही खाते हो। सोचा अगले जन्म में आपको यही वाले गेहूं खाने हैं, तो अभी से आपकी आदत डाल दूं खाने की। क्या कहा? अरे बीननी, तू तो मुझे पूरी सुधार के रहेगी। मुनीम जी, ये सारे गेहूं को गांव के बाहर ले जाकर जानवरों को खिला दो, बढ़िया वाले। कौन से वाले? वो जो एमपी के आते ना, कौन से वाले गेहूं वो हैं? सरबती क्यों आते ना इधर, महंगे वाले गेहूं वो लाओ, क्योंकि बहू ने बता दिया आदत डालनी है, अगले जन्म में वही खाना है। सेठ जी ने अगले दिन सुबह पांच पांच किलो, पांच पांच किलो, पांच पांच किलो गेहूं के पैकेट बनाए, पूरे आजू बाजू झोंपड़ियों में कहला दिया और सबको पांच पांच दस दस किलो गेहूं का दान कर रहे थे। बाहर बैठे बैठे बहू इतनी खुश हो रही थी, पता नहीं अचानक उसके क्या जचा, वो घर की छत पर गई और थाली और बेलन हाथ में लेकर टन थाली बजाने लगी। अड़ोस पड़ोस की सारी महिलाएं इकट्ठी हो गई। अरे क्या हुआ, घर पे थाली कैसे बजी है, कौन पैदा हुआ? अरे भाई किसी का पेट ऐसा कुछ देखा ही नहीं था, ये अचानक बच्चा घर में कहां से आया? तो ऊपर से बहू चिल्लाई, आज मेरे ससुर जी पैदा हो गए इसलिए थाली बजा रही है। मेरे भाई, हम बार बार आपके इंदौर में आते रहेंगे और ऐसे ही ससुरों को पैदा करते रहेंगे। हमारी ओर से आप सभी लोगों के लिए मंगल प्रेम।